नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। लखनऊ में राहुल गांधी ने किया कांग्रेस के चुनावी अभियान का आगाज। कहा, कार्यकर्ताओं की आवाज पर काम करेंगे तो कांग्रेस को हराना मुश्किल। यूपी को नंबर वन बनाने का किया वादा। लालू के समर्थन में नीतीश, कहा सभी पार्टियों के बीच आम सहमति से बन सकती है बात। लालू ने बिहार की नौकरियों और एडमिशन में की थी अस्सी फीसदी आरक्षण की मांग। दयाशंकर सिंह को यूपी एसटीएफ ने बिहार के बक्सर से किया गिरफ्तार। बीएसपी सुप्रीमो मायावती पर की थी अपमानजनक टिप्पणी। हाईकोर्ट ने अरेस्ट वारंट पर रोक लगाने से किया था इनकार। नाबालिग रेप पीड़िता को बनना पड़ेगा बिन ब्याही मां। एम्स की मेडिकल बोर्ड ने नहीं दी एबॉर्शन की इजाजत। एबॉर्शन से पीड़िता की जान को खतरा। और पाक आतंकी बहादुर अली ने खोले कई राज, लिया चाचा हाफिज का नाम। घुसपैठ से पहले लॉन्चिंग पैड पर आया था हाफिज, बड़े हमले के लिए भेजा था भारत। शुक्रवार को कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने लखनऊ में आयोजित 27 साल यूपी बेहाल रैली को संबोधित करते हुए कहा कि अनेक पार्टियां हैं जो यूपी को तोड़ने में लगी है, जबकि हम प्रदेश के पुराने दिन लौटाना चाहते हैं, उसे फिर से नंबर एक का प्रदेश बनाना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि हम इसके लिए एक साथ लड़ाई लड़ेंगे और एक साथ ही इस प्रदेश को नंबर वन के पोजीशन तक लेकर जाएंगे। उन्होंने कहा कि शीला जी ने Delhi को बदला और उसे विकास के रास्ते पर लेकर गई। आज Delhi के लोग कांग्रेस को याद करते हैं। राहुल गांधी ने कहा कि अगर कांग्रेस पार्टी एक साथ खड़ी हो और अपने कार्यकर्ताओं की आवाज पर काम करे तो ऐसा कोई नहीं जो कांग्रेस को हरा सके। आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद द्वारा बिहार के युवकों को राज्य की नौकरियों और शैक्षिक संस्थानों में दाखिला मामले में 80 फीसदी आरक्षण दिए जाने की मांग पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि ये मुद्दा संदर्भ से बाहर नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर गहन विचार विमर्श के बाद सभी पार्टियों के बीच आम सहमति बनती है तो इस दिशा में कदम उठाए जा सकते हैं। नीतीश ने संवाददाताओं से कहा कि मूल निवासी होने का मुद्दा संदर्भ से बाहर नहीं है। उन्होंने कहा कि देश के विभिन्न भागों में स्थानीय आरक्षण का मुद्दा जोर पकड़ रहा है और इसलिए केंद्र को स्थानीय लोगों की हितों की रक्षा के लिए कुछ ठोस व्यवस्था बनाने के लिए हस्तक्षेप करना चाहिए। एम्स की मेडिकल बोर्ड ने 16 साल की नाबालिग रेप पीड़िता को एबॉर्शन करवाने की इजाजत देने से इनकार कर दिया है। हाईकोर्ट के निर्देश के मुताबिक बोर्ड को जांच के बाद तय करना था कि पीड़िता के लिए गर्भपात जानलेवा तो नहीं। बोर्ड ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि नाबालिग का गर्भ सात महीने का है।
ऐसे में अगर इस स्टेज पर एबॉर्शन होता है तो ये पीड़िता के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। बता दें कि दो साल पहले नाबालिग लड़की का स्कूल के बाहर से अपहरण कर लिया गया था और रेप की घटना को अंजाम दिया गया। दिलचस्प बात यह है कि नाबालिग ने अबॉर्शन की इजाज़त के लिए कोर्ट में जब याचिका दायर की, तब उसके मुताबिक गर्भ 24 हफ़्ते का था। लेकिन एम्स के मेडिकल बोर्ड ने जाँच की तो पता चला कि 30 हफ़्ते पूरे हो चुके हैं। गौरतलब है कि कानून देश में 20 हफ़्ते से ऊपर के गर्भ को गिराने की इजाज़त नहीं है। दिल्ली के निर्भया गैंग रेप में दोषियों की पैरवी कर रहे एक वकील ने अजीबो गरीब घोषणा की है। वकील ने कहा कि अगर कोई ये साबित कर दे कि पीड़ित पर लोहे की छड़ का इस्तेमाल किया गया था तो वह उसे 10 लाख रुपए का इनाम देंगे। साल 2012 में चलती बस में गैंग रेप की इस दर्दनाक घटना ने देश को झकझोर कर रख दिया था। मामले की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में आखिरी दौर में है, लिहाजा दोषियों के वकील अपने पक्ष के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। मामले में दोषी पाए गए मुकेश और पवन के वकील एम एल शर्मा ने पुलिस की उस थ्योरी पर सवाल उठाए हैं, जिसमें कहा गया कि दोषियों ने वहशीपन की हद को पार करते हुए पीड़ित के जननांग में लोहे की छड़ घुसाई और उसके शरीर के आंतरिक अंगों को बाहर निकाला। एनआईए की पूछताछ में पाकिस्तानी आतंकी बहादुर अली ने बड़ा खुलासा किया है। बहादुर अली ने कहा कि भारत में घुसपैठ से पहले हाफिज सईद लॉन्चिंग पैड पर आया था और उसने वहाँ से आतंकियों को भारत भेजा। बहादुर अली ने यह भी बताया कि सारे आतंकी हाफिज सईद को चाचा कहकर पुकार कहते हैं। आतंकी बहादुर अली से अब भी पूछताछ जारी है और उसने इस बात का भी खुलासा किया है कि हाफिज सईद ने ही उसे भारत भेजा था और उसमें दहशत के लिए बात यह है कि उसे भारत में बड़े हमले के लिए भेजा गया था। आपको बता दें कि लॉन्चिंग पैड वो जगह है जहाँ से भारत में घुसपैठ की जाती है। हाफिज सईद ने आतंकियों को भारत से पहले उकसाते हुए कहा कि उसने तुम्हारे भाई को मारा है, तुम भारत में जाकर बदला लो। दिल्ली और आसपास के इलाकों में झमाझम बारिश का सिलसिला लगातार जारी है। राजधानी दिल्ली के अलग अलग इलाकों में अब तक 10 मिलीमीटर से लेकर 60 मिलीमीटर तक की बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि गाजियाबाद में पैंसठ मिलीमीटर की झमाझम बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। नोएडा की बात करें तो आसमान में घने बादलों का जमावड़ा है और यहाँ पर अभी तक 55 मिलीमीटर की जोरदार बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। Gurgaon में सुबह से लेकर अब तक 50 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग का कहना है कि राजधानी और आसपास की जगहों पर झमाझम बारिश की वजह है मानसून के अक्ष का दिल्ली के पास पहुँचना। इस समय मानसून का अक्ष दक्षिण के उत्तर की तरफ खिसक रहा है। इसके अलावा हरियाणा के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है, जिससे बादलों में नम हवाओं का बहाव और तेज हो गया है।
साल 2015 से 16 में महेंद्र सिंह धोनी की कमाई में गिरावट देखने को मिली है। धोनी की कमाई साल 2013 से 14 में तिरासी करोड़ रुपए थी। इसके बाद 2014 से 15 में उनकी कमाई में बढ़ोतरी हुई, जिसमें उनकी सालाना कमाई तिरासी से बढ़कर छियासी करोड़ हो गई। लेकिन साल 2015 से 16 में उनकी कमाई का ग्राफ छियासी करोड़ से घटकर 78 करोड़ हो गया। आमदनी कम होने की वजह से धोनी ने आयकर का भुगतान भी कम किया है। साल 2013 से 14 में उन्होंने अपनी कमाई पर 22 करोड़ रुपए आयकर का भुगतान किया था। इसके अलावा साल 2014 से 15 में आमदनी में वृद्धि के बावजूद उन्होंने आयकर के रूप में 22 करोड़ रुपए का ही भुगतान किया। महेंद्र सिंह धोनी की आमदनी बढ़ने के बावजूद टैक्स में वृद्धि नहीं होने का कारण सरकारी ब्रांड को खरीदना बताया गया है। विपक्षी दल के सदस्यों ने बेरोजगारी की समस्या को लेकर राज्यसभा में भारी शोरगुल और हंगामा किया, जिसके कारण सदन की कार्यवाही स्थगित कर दी गई। जेडीयू के शरद यादव ने शून्यकाल के दौरान देश में बेरोजगारी की समस्या को उठाते हुए कहा कि अब ये विकट समस्या हो गई है। कांग्रेस के आनंद शर्मा और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के सीताराम येचुरी ने भी बेरोजगारी को लेकर गंभीर चिंता जाहिर की और कहा कि रोजगार पाने योग्य लोगों में से केवल एक प्रतिशत को ही ये अवसर मिल पाता है। संसदीय कार्य राज्य मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि प्रधानमंत्री के नेतृत्व में रोजगार के अवसर बढ़े हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के मित्रों में हताशा और निराशा है तो उसका इलाज नहीं कर सकते। मायावती के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करने वाले दयाशंकर सिंह को आखिरकार गिरफ्तार कर लिया गया। उन्हें यूपी पुलिस की स्पेशल टास्क फोर्स ने शुक्रवार को बिहार के सीमावर्ती बक्सर जिले में गिरफ्तार किया। बीजेपी से निष्कासित दयाशंकर सिंह को गुरुवार को हाईकोर्ट ने भी राहत देने से इनकार कर दिया था। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने सिंह की याचिका पर सुनवाई करते हुए उनके खिलाफ जारी अरेस्ट वारंट पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। दयाशंकर सिंह को बक्सर के शुगर मिल कॉलोनी से गिरफ्तार किया गया। वे अपने एक परिजन के यहाँ छुपे हुए थे। सोमवार को ही लखनऊ सीजेएम कोर्ट ने गैर जमानती वारंट जारी किया था। Gurgaon में जाम के बीच सियासत का संग्राम शुरू हो गया है। संग्राम की शुरुआत तब हुई जब हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने जाम की समस्या से अपना पल्ला ही झाड़ लिया। यही नहीं, उन्होंने यह तक कह दिया कि इस जाम के लिए Delhi की केजरीवाल सरकार जिम्मेदार है। अभी इसे लेकर खलबली मची ही थी कि Delhi के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने ट्वीट कर दिया। उन्होंने कहा, Gurgaon का नाम गुरुग्राम रखने से विकास नहीं होता। विकास के लिए योजनाएं बनाना और उन पर अमल करना जरूरी होता है। जुमलों से जाम नहीं खुलेगा। इसके बाद तो गुरुग्राम को लेकर घमासान ही मच गया। इस पर लोगों ने इतनी चर्चा की कि गुरुग्राम twitter पर ट्रेंड करने लगा। किसी ने इसे गुरुजाम कह दिया तो कोई बीजेपी सरकार की खिंचाई करने लगा।
विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के दखल के बाद इंडोनेशिया में मादक पदार्थ मामले में भारतीय नागरिक गुरदीप सिंह को मौत की सजा को फ़िलहाल टाल दिया गया है। गुरदीप सिंह के परिवार वालों को शुक्रवार को इंडोनेशिया से फ़ोन आया, जिसके बाद उसके घर के सदस्य खुश हैं। खबर मिलने के बाद परिवार के सभी सदस्यों ने एक दूसरे को मिठाइयाँ खिलाई। सुषमा ने ट्वीट किया, इंडोनेशिया में भारतीय राजदूत ने मुझे सूचना दी है कि गुरदीप सिंह को मौत की सजा नहीं दी गई है, जिसकी मौत की सजा बीती रात के लिए तय थी। 48 वर्षीय सिंह का नाम उन 10 दोषियों की सूची में था जिन्हें मौत की सजा दी जानी थी, लेकिन मौत की सजा नहीं दी गई। इंडोनेशिया की एक अदालत ने उसे 300 ग्राम हेरोइन तस्करी करने के प्रयास का दोषी पाया था और उसे 2005 में मौत की सजा सुनाई थी। प्रवर्तन निदेशालय ने हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह को मनी लॉन्ड्रिंग केस में फिर से समन जारी किया है। उन्हें 9 अगस्त को पेश होने के लिए कहा गया है। हालाँकि ईडी ने यह भी स्पष्ट किया है कि वे 9 अगस्त को उनसे सिर्फ़ पूछताछ करेगी, गिरफ्तारी नहीं करेगी। निदेशालय ने बताया कि वे प्रतिभा सिंह के सवालों के जवाब पर तैयार स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट को देगी। अगर वीरभद्र सिंह या उनकी पत्नी ने ईडी के सवालों के जवाब और जाँच में सहयोग नहीं किया तो इसकी रिपोर्ट भी हाई कोर्ट में सौंपी जाएगी। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान ईडी ने हाई कोर्ट को बताया है कि इस मामले में एलआईसी एजेंट आनंद चौहान ने गिरफ्तारी के बाद पूछताछ में वीरभद्र सिंह और उनकी पत्नी की जुड़ी कई बातों का खुलासा किया है। खबरों के सफ़र में फ़िलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरों को हम आप तक पहुंचाएँगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फ़ोन के माध्यम से। ताज़ा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।